सो हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब लोग? सो इस फाइनली जो है आप लोगों के लिए गुड न्यूज़ आ चुकी है। जो लोग Pulsar RS200 के लिए वेट कर रहे थे एंड वेट करते करते बीच में आर वन फाइव को वो परचेज कर चुके, तो उन लोगों के लिए तो I think ये गुड न्यूज़ नहीं है, क्योंकि वो ऑलरेडी अपना डिसीजन लेके बाइक ले चुके हैं। लेकिन जिन लोगों ने Rs200 के लिए वेट किया है उन लोगों के लिए आ चुकी है खुशखबरी। एंड ये जो गुड न्यूज़ है आप लोग सुन के बोलोगे कि हाँ यार अब Rs200 आएगी एंड हम लोग जो है अब आर वन फाइव को साइड में रख के Rs200 की तरफ भी देख सकते हैं। तो गुड न्यूज़ ये है गाइस, Rs200 जो है अब, अ, लाइक लॉन्च होने वाली है इस ईयर में। तो कब होने वाली है कब नहीं वो सारी चीज़ें तो बताऊंगा ही और ऑलरेडी बता भी चुका हूँ। लेकिन उससे पहले आपको बता दूँ, ये जो बाइक है ना अपनी Rs200, ये काफ़ी ज़्यादा अपग्रेडेड होने वाली है, पहले से, पहले से ज़्यादा लुक्स में बेटर होने वाली है, ठीक है, उससे ज़्यादा मस्कुलर आपको ये दिखेगी। एंड उसके अलावा ये जो बाइक है ना नए O B D two sensor के साथ में आएगी, जो B S six phase two है, जो कि इथेनॉल से भी चलता है। एंड ये जो इंजन है पहले आएगा K T M R C two hundred में, जिसकी टेस्टिंग अभी इंडियन मार्केट में चल रही है K T M R C two hundred की। एंड फिर उसी इंजन को लाइक वही बजाज का कवर करके एंड उसमें जो है Rs200 में डाल दिया जाएगा एंड Rs200 को जो है लॉन्च कर दिया जाएगा इस साल के मिड तक। तो सबसे पहले तो भाई यही बताओ कि कौन-कौन एक्साइटेड है Pulsar rs200 के लिए। K T M R C two hundred की ऑलरेडी टेस्टिंग चल रही है इंडियन मार्केट में एंड ड्यूक की भी, अ, जो है टेस्टिंग चल रही है। दोनों ही जो है नए मॉडल हो सकता है कि मार्च अप्रैल तक जो है लाइक देखने को आपको मिल जाए। उसके बाद आपको N S two hundred and R S two hundred दोनों ही देखने को मिल जाएगी नए अपने इंजन एंड जो है इंजन स्पेक्स के साथ में, जिसमें कि आपको पावर वगैरह ऑलमोस्ट सिमिलर मिलेगी एंड टॉर्क वगैरह भी सिमिलर ही मिलेगा। बट हाँ, फीचर्स का डिफरेंस हो सकता है और जो पावर है वो आपको कहीं से भी कम नहीं लगेगी, क्योंकि वो पहले भी काफ़ी अच्छी रो पावर आपको मिलती है बजाज के इंजन्स में। लाइक यदि आप परफॉर्मेंस, अ, बाइक्स के बारे में बात करते हो तो वहाँ पे जो है वो लोग माइलेज को नहीं देखते, माइलेज दे ना दे परफॉर्मेंस जरूर मिलनी चाहिए। तो उस चीज़ की वजह से जो है गाइस, अ, जो पर, अ, लाइक पल्सर जो सीरीज़ है वो बिकती है। एंड अभी ये डिले क्यों था आपको पता चल गया। अभी जो है K T M R C two hundred की टेस्टिंग चल रही है। K T M R C two hundred में जो इंजन है वही सेम इसमें यूज़ किया जाएगा, उसी को ट्यून्ड किया जाएगा एंड फिर जो है उसको आर एस में यूज़ करके कंपनी जो है आर एस का नया मॉडल लॉन्च कर देगी इस साल के मिड तक, बोलूँ तो जून जुलाई तक। तो आप लोग मेरे को बताओ कि आप लोगों को ये गुड न्यूज़ कैसी लगी, क्योंकि अभी जो रूमर्स से अभी जो अपडेट आए हैं उन सब के बिहाफ पे जो है यही प्रूफ होता है कि ये जो बाइक है K T M R C two hundred के इंजन के साथ में आने वाली है एंड जो इंजन है वो अभी बन चुका है, सिर्फ उसकी भी टेस्टिंग बाकी है, तो टेस्टिंग भी चल चुकी है, जल्दी ही टेस्टिंग कंप्लीट होती है एंड इंडियन मार्केट में आपको नई आर एस देखने को मिल जाएगी। तो जल्दी से यार कमेंट बॉक्स में ये बताओ कि मैं एक मीटअप कर रहा हूँ, कहाँ पे करूँ, ऑल ओवर इंडिया में तो नहीं, बट हाँ जयपुर, लखनऊ, दिल्ली, गुड़गांव, कहाँ पे मीटअप करनी चाहिए जल्दी से नीचे कमेंट बॉक्स में बताओ। एंड आप लोगों के लिए जो है उस मीटअप में अच्छी अच्छी गुडीज लाइक टी शर्ट्स वगैरह काफ़ी कुछ जो है लाइक आप लोगों को मिलने वाला है। तो जल्दी से मेरे को बताओ, 6 लाख पे जो अपना ये मीटअप हो जाएगा, ठीक है। अभी लाइक, अ, 48 के सब्सक्राइबर्स जो है लाइक रह रहे हैं, तो जल्दी से 48,000 सब्सक्राइबर्स जो है करा दो। उसके बाद अपन आप लोगों के लिए कुछ अच्छा प्लान करते हैं। तो आप लोग जो है नीचे कमेंट बॉक्स में बताना कि आपको मीटअप जो है कहाँ चाहिए, लाइक कहाँ आप लोग आ सकते हो, आप लोगों के लिए इजी कहाँ होगा। तो MRD Vlogs की तरफ से जो है फर्स्ट मीटअप होने वाला है। मैं आप लोगों से मिलूंगा एंड आप लोगों के साथ में काफ़ी कुछ जो है बातचीत होगी और काफ़ी कुछ जो है शेयर करने वाला हूँ वहाँ पे, और आप लोगों के लिए अच्छे अच्छे गिफ्ट्स भी मैं कैरी करने वाला हूँ। तो गाइस जल्दी से मेरे को नीचे कमेंट बॉक्स में बता दो कि भाई दिल्ली में करें, गुड़गांव में करें, जयपुर में करें, लखनऊ में करें, उसके अलावा बाकी लाइक साउथ वगैरह में वहाँ पे भी अपना प्लान है, बट अभी जो है लाइक नहीं है। मेरे को पता है मेरी ऑडियंस यूपी से है, ठीक है, मुंबई से है और इन सिटीज़ से जो है लाइक काफ़ी ज़्यादा है। तो चलिए यार, ये देखो कुछ आज की वीडियो में प्राइसिंग वगैरह जो है Pulsar RS200 की जाएगी लगभग 2.10 लैक्स तक ऑन रोड जा सकती है। 10 से 15 हज़ार कहने का मतलब है बढ़ने वाले हैं, ठीक है। तो चलिए यार, ये देखो कुछ आज की वीडियो में, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, लव you guys.